इस पूरे खेल में अगर किसी के हाथ कुछ नहीं लगा है तो वह है शिप्षेना और शिप्षेना के एक नेता जिनका बयान सुबा साम आता रहता था वो थे संजय राउत संजय राउत का नाम मुख मंत्री पत की रेस में भी चल रहा था जब NCP, Congress और शिप्षेना की मिटिंग हो रही थी उसमें संजय राउत दूसरे च्वाइस ते जिसे शरत पवार चाते थे कि अगर उद्धर ठाकरे मना करते हैं तो संजय राउत जरूर CM बने उनके हाथ में CM क जरूर बताते थे एक दो लाइनों में अपने ट्वीट को लिगते थे और यहां तक कि वो जब अस्पताल में थे तब भी उन्होंने ट्वीट किया था और जब बाहर निकले थे तो हर दिन एक ही बात कहते थे सुबह और शाम एक तरीके से रट्टा मारते रहते थे कि महरा महरास्ट में अगला मुख्यमंत्री तो शिब सेना का ही बनेगा लेकिन उनकी बात पूरी तरीके से जूट शाबित हो गई है आज सुबह जब महरास्ट में देवेंद्फरंट बिस ने शपत ली तो उसके बाद भी संजे राउत ने ट्वीट किया जिसके बात से अब संज चुनाव पैणाम आने के बाद से लेकर अब तक संजら उतने क्या कुछ कहा है उनोंने बसी बद्र से लेकर दूश्यंत कमार्टव को याद किया अपने ट्वीट में उनने लिखाये उन्होंने इसके बारे में बताया है और वह एक तरीके से वीजे पीपर तंज कस रहते है और उन्होंने सबसे जो बिल्कुल ताजा वाला उनका तंजी था वो यही था कि जिस जिस पर यह जग हसा है उसी ने इतिहास राचा है और उसके बाद से वह लगाता ट्रोल हो रहे हैं वैसे वह पहली बाद ट्रोल नहीं हो रहे हैं चुनाव परणाम आने के बाद से ही ट्र उसके बाद उन्हेंने 14 नॉवंबर को एक ट्वीट किया था कि हार हो जाती है जब मान लिया जाता है जीत तब होती है जब ठान लिया जाता है उससे पहले उन्हेंने 12 नॉवंबर को भी ट्वीट किया था कि लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभ हारी दौलत नहीं नहीं है उससे पहले भी उन्होंने ट्वीट किया था कि मैं एतबार ना करता तो और क्या करता वसींबर इल्वी का सेड़ है उन्होंने ये भी नौ नौमबर को ट्वीट किया था आग्याई परिक्षा कि इस घड़ी में आईये अर्जुन की तरह उध्गो है कि फिर भी तुम्हें कोई यकीन नहीं तो ये लगातार ये सिल्सिल जाई था जो लोग कुछ भी नहीं करते हैं वह कमाल करते हैं चार नौमबर को लिखा था उन्होंने कि लक्ष तक पहुंचने से पहले सफर में मजा आता है और उद्धव ठाकरी के साथ उन्होंने एक सरकार चाहे जिसकी भी बने लेकिन संजे राउत शायर बन गए हैं बिलकुल संजे राउत लगातार एक तरीके से देखे तो बीजेपी पर हमला बर थे और वो अपने बयान में ये साब तोर से कहते थे कि वो जो कुछ भी कह रहे हैं वो उद्धव ठाकरे का ही आप उसे ब अज सुबा भी जब देवेन फरेंबिस ने शपत ग्रहन ली और अजीत पावार डिप्टी सीम के तोर पर वहाँ पर शपत लिया उसके बाद भी संजे राउत ने प्रेस कॉनफरेंस किया और पाप के सौधागर कहके पूरा संबोधित किया हम आपको पूरी प्रेस कॉनफ त्यांची बॉड़ी लांगवेज यह संश्यास पद हो यह अमी अमचा लक्षा ताथ यह शरत पावार सहबायंची लक्षा तेथ होता है त्यान हंतर आच्छा नक्ते बाहर पढ़े त्यांचा फोन बंदर आई यह वक्किला कड़े बसले आसा सांगना तेथ होता है या सगला घढ़ा ओडिनशी शरत पावार हैंचा कही समंधना यह में ठांपने सांगुशा जा विलेला शरत पावार याना इडिची नोटीस हाली याने संपुल्ण महाराष्टा मदे एक वातार निर्मान धाला त्यहोई अचानक तानी जा प्यकरे विधान सवेचा राजिना मदिला शरत पावार हैंची लोगपुरेता शेगला पूशली आसाला है तेवाच मला संशयाला हूँ कि यहांचा मनात करत्री काले बेरा है अजित पावार यहने जो निर्णे गेतला टाईप एक्षा अजित पावार हाना दो खोड़ना ता प्रेतन जाला भारती जनता पक्षा कड़ूं अजित पावार यहने महा रष्ट्रा पातीट खंजिर हूँ पसले अजित पावार यहने शरथ पावार ना दगा दीला प्रश्ण इतका चाहे, देविंदे फरणविस मुख्यमंत्र आखताना अजित पावार येंची जागा अर्थर रोडचा जेल मजे अहिले दे वारंवार सांगतु। त्या संदरभाद का ही दबावानों, धमक्या देव। अमधार आण अजित पावार ये तनी फोल ले। का। क्यों अम या पुल्लया कैमिनेट बैठका, और्थर रोडच जेल ला घेना राहतका, असा है लोकांचा मना क्रश्ण निर्मान हुई। जी महागाडी आमें स्तापन करत होतो, त्या महागाडी चे अस्तापने मुले, या देशा अतले एक वातावरन बदलनार होतों। त्याक्ताह मुली राज भवनाचा हा सलल सलल गैरो आपर रात्री wrinkles चा अंधारा मदे पाप होतो चोरुन पाप केलो जातो चोरुन दाका अने दरोडा हातला जातो तुमी राज्याचा मुख्य मँख्यमुख्यमुद पदाजी शपत घेता है मग महाराष्ट्राचा जनते ला नजर भिड़ेवन दिवसा ढवला लोकाना अमंत्रित करून महाराष्ट्राचा मुख्यमति पताची कि वा सरकार्ची शपत तुम्ही का घेतली नाही यचा अर्थ आसा है तुम्ही पाप केला तुम्ही चोरी केलिए तुम्ही डाका घातले तुम्ही महाराष्ट्राचा जनते ला फसवले और यहाची किम्मत या स्रग्याना तुकवावी लागे शिवसे ना यह खंबीर है आत्ता उद्दोध हकर साई बने शर्वत पावार है भेट्टिल प्रदाचित एकट्रेक पत्रकाट पत्शित हूँ शक्ते पन जानी यहाँ वयार शर्वत पावार जन्चा सर्ग्या मोठ्या नेत्या लागे दगा जन्दा प्रेत नेकेला घरातू नच मला असा वाटता की ही सुद्दा महाराष्टाला नवण नरी गोष्टै काहितरी चांगला घड़त अखताना महाराष्टाचा स्वाभी मानाचा विशे घड़त आसताना जा पत्दतिना हे सर्व पड़्द्या मागे पैसाने सत्तेचा गैर वापर करून प्रतिक्रिया के बारे में हिंदी में थोड़ा सा बताई के मालूम नहीं उनकी प्रतिया जो रियाक्शन है उसके बारे में बोलने की जरूरत नहीं कल नव बजे तक ये महाशे हमारे साथ बैठे थे पूरी बातचित में सक्रिये थे पूरी सुचना भी कर रहे थे अचानक से वो गायप हो गए हमें थोड़ा संशय आया था उस बारे में उनकी जो बाड़ी लैंग्वेश थी क्योंकि वो नजरों से नजर मिला करने बोल रहे थे जो व्यक्ति पाप करने जाता है उसकी नजर जिस पकार से जुकती है वो जुकी हुई नजरे से बात कर ठीक है बातचित एक दिन के लिए आगे बढ़ गए उसका मतले वे नहीं था लेकिन भारतिय जन्ता पक्षा ने राजभवन का जिस पकार से दुरूप्योग किया है फिर एक बार ये इस देश की लोक्तंत्र को शोभा नहीं देता सत्ता पैसा और मस्ति ये सब फिर एक बार उसका गईर कानूनी धंग से इस देश में वापर किया है मैं मानता था कि इस राजभव के राजभवाल एक ऐसे व्यक्ति है जो आरेसे से आये है जो संफकारी है और कानून का पालन करें लेकिन अंधेरे में पाफ होता है अंधेरे में डखाईते और चोरी होती है अंधेरे में वेविचार होता है महाराष्ट्र की सरकार को जीवत तरह से जल्द बाजी में अंधेरे में शपद दिलाई गई ये चत्रपती शुवाजी महाराष्ट के महाराष्ट्र को शोवा नहीं देता अजित पवार मैं देवेंदर फरुरुस का नाम नहीं लूँगा वो सत्ता के लिए कुछ भी कर सकते है बीजेपी लेकिन अजित पवार और उनके साथ जो विधायक है ये सबी लोगों ने चत्रपती शुवाजी महाराष्ट का नाम बदनाम किया है या सगया लोकानी अजित पवारान सभ़जे लोकों गेलेले आहित बरवर या सगया लोकानी चत्रपती, शुवाजी, महाराजांचा, महाराष्ट का नावाला, कालिमा फसलेले राज्या की जन्ता याना रस्त्या और फिरुद्यानाद में इस पूरे मामले में हम पवार साब से संपर्ट में है उद्व ठकरे साब और शरत पवार के सुपेश दो बार बात्चीत हुई है दो नेता आज विलेंगे, ऐसा भी मैं बोल सकता हूँ जॉइन प्रेस वंपरस करने की भी बात चल भी है लेकिन अजित पवार ने जो पाप जिया है, जो खंजिर खुपसा है महाराश्टा के पिट में उससे सरत पवार जी का कोई समंध नहीं है जुषिना के साथ नहीं हुआ है यह धोका महाराश्टा की जन्ता और चत्रपती शुवाजी महाराश्ट की उचारों के साथ हुआ है और यह धोका करने वाले जो इसका नित्रुत वजित पावर कर रहे है उसको चत्रपती शुवाजी महाराश्टा माफ नहीं करेगा आप देखिए जिंदगी बोरो तड़कते रहेंगे और चत्रपती शुवाज का नाम अगर लेगे तो महाराश्टा की दंताम तो रस्ते पर फिटे लेगे